Hello guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? तो देखिए शाम के बज रहे हैं पौने पाँच और मैं आदित्य को स्कूल से लेने के बाद जो है नानी के घर चली गई थी। उसके बाद जो है मैं आ गई हूँ घर और अपने कामों में लग गई हूँ। मुझे कंबल बेडशीट वगैरह धोना है तो मैं जल्दी जल्दी से धो लूँगी। बेबी जो है वो सो रही है तो फटाफट से जो है मैं अपना सारा काम कर लूँगी। किचन के मेरे सारे काम निपट चुके हैं। आधे जो काम है मैंने सुबह ही कर लिया था मतलब कर ली थी। उसके बाद जो है ये वाला टाइम मुझे मिल गया, मैं फटाफट से जो है सारे कपड़े धो लूँगी। जैसे कि कंबल वगैरह है मुझे धोना है, सबको मैंने अच्छी तरह धो लिया है। पानी से दो तीन बार जो है मैंने खंगार लिया है। तो यहाँ पर फटाफट से जो है हम अपने सारे कपड़े धो लेंगे। तो कंबल धोने में मुझे ना काफ़ी दिक्कत आती है, लेकिन क्या करें, धोना ही पड़ता है। मेरे कपड़े जो है उतने गंदे नहीं होते कंबल वगैरह, लेकिन मैं हर दो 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 दिन में जो है साफ़ कर लेती हूँ। तो सारे कंबल वगैरह मेरे धुल गए हैं और यहाँ पर मैंने चटाई को भी धो लिया है। अब मैं थोड़े से कपड़े वॉश करूँगी। तो कपड़ों को भी मैंने अच्छी तरह साफ़ कर लिया है। लास्ट बार जो है मैं पानी से गार के कपड़ों को निकाल दूँगी, जैसे कि मैं कपड़ों को भी दो तीन बार गार लेती हूँ। तो वीडियो जो है काफ़ी लंबा हो गया था तो मैंने काफ़ी फास्ट कर दिया है। और बेबी जो है आ, सो रही है तो मुझे अच्छा टाइम भी मिल गया है तो मैंने अपना काम जो है फटाफट से निपटा मतलब निपटा रही हूँ। तो सारे कपड़ों को गार के रख देंगे। उसके बाद मुझे करनी है डस्टबिन की सफाई। डस्टबिन वगैरह में मैं जैसे कि सूखे कचड़े रखती हूँ, गीले कचड़े तो नहीं रखती हूँ। गीले जो कचड़े होते हैं मैं अलग प्लास्टिक बैग में रखती हूँ। तो मेरे कपड़े धुल के हो गए हैं। अब हम डस्टबिन को जो है अच्छी तरह धो लिए हैं रगड़ रगड़ के, पानी से अब इसे खंगार कर रख देंगे। तो देखिए डस्टबिन भी है जो काफ़ी चमक उठी है चमचमा कर। तो मैं इसे हर दो दो दिन में जो है धो लेती हूँ डस्टबिन वगैरह। उसके बाद जो है डस्टबिन धोने के बाद जो है हम भी नहा धोवा कर निकल जाएंगे, क्योंकि टाइम जो है काफ़ी हो गया है। फिर बेबी उठ जाएगी तो बहुत दिक्कतें आएगी। तो देखिए मेरी जो डस्टबिन है कितना साफ़ हो गया है। इसमें ड्राई कचड़े रखते हैं ना तो वैसे भी वो गंदी उतनी होती नहीं है, लेकिन फिर भी जो है मैं दो दो दिन में साफ़ कर लेती हूँ। और यहाँ पर ना आदित्य ने जला दिया था मोटिन रख कर डस्टबिन के ऊपर। तो नहा धोवा कर मैं आ गई हूँ किचन में। मैं बनाने वाली हूँ आलू सोयाबीन की सब्ज़ी, Bina masala के ही सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, मसालेदार लगेगा आपको देखने में। तो सिंपल सा सब्ज़ी है गाइस, ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा आप लोग। तो यहाँ पे मेरे कुछ बर्तन है जिसे मैं अरेंज कर लूँगी, चम्मच वगैरह, और कढ़ाई को रख देंगे गैस पर। और मैंने सारी सब्जियाँ जो है अच्छी तरह साफ़ करके धोकर ले लिया है। अब बारी आती है कटिंग करने की। तो हम यहाँ पे सारी सब्जियों को जो है कटिंग कर लेंगे, प्याज, आलू।
तो फटाफट से जो है हम हमारा जो प्याज है उसे कट करेंगे, उसके बाद आलू वगैरह कट करेंगे। लहसुन के दो चार कलियाँ मैंने लिया है, उसे भी मैं कट कर लूँगी। और दो मैंने हरी मिर्ची लिया हुआ है, उसे भी मैं कट कर लूँगी। गैस को कर देते हैं ऑन, कढ़ाई गर्म होती रहेगी, सब्ज़ी कटिंग होती रहेगी। तो गाइस क्या बताऊँ मैं आपको, सारी सब्ज़ियाँ तो कटिंग हो ही गई। बीच में मैं बेबी को जाकर देख लेती हूँ कि वो जगी है या सोई है, तो उसे भी देखना पड़ता है। तो यहाँ पर जो है मैं लहसुन कट कर रही हूँ। सारे सब्ज़ी जो है कट चुके हैं। अब हम फटाफट से तैयारी करते हैं, तड़का लगा देंगे सब्जियों में। तो जैसे मैंने कढ़ाई में ऑयल डाला है, उसके बाद हम डाल देंगे मेथी के दाने, उसके बाद हम डाल देंगे कट कट किया हुआ लहसुन और तुरंत ही हम प्याज को भी ऐड कर देंगे। प्याज को थोड़ा सा हम भून लेंगे, उसके बाद जो है सोयाबीन ऐड कर देंगे। सोयाबीन को भी हम लाल होते तक भून लेंगे। तो यहाँ पर हम उतना ही सोयाबीन लेंगे जितना हमें चाहिए। अभी यहाँ पर क्या करेंगे, हम आलू को भी ऐड करके भूनेंगे सारे, मतलब आलू भी भून जाएगी तो अच्छा लगेगा। तो सबको मिलाकर भून लेंगे एक से दो मिनट। तो देखिए कितना बढ़िया भुन गई है हमारी सब्ज़ी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हरी मिर्ची को ऐड कर देंगे, इसे भी हम एक मिनट भून लेंगे मिलाकर। स्वाद अनुसार जो है हम नमक ऐड कर देंगे। उसके बाद में मैं ले लूँगी सूखी लाल मिर्ची का जो पाउडर होता है वो ले लूँगी। और इसमें मैं कुछ भी मसाले ऐड नहीं करने वाली, सिर्फ मिर्ची पाउडर। तो ये हमारी जो सब्ज़ी है ना बहुत अच्छी से भून गई है। इसे हम हल्के आंच में भूनेंगे, नहीं तो पूरी जो मिर्ची की पाउडर है ना वो जल जाएगी। तो मैंने स्लो आंच में मैं इसे फ्राई कर रही हूँ। ये भुन गई है। अब हम यहाँ पे अब पानी को जो है ऐड कर देंगे। सब्ज़ी भुन गई है, पानी को ऐड कर दिया है, मिला लेंगे। हम इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड करेंगे क्योंकि हमें और देखते हैं हम चावल बनेगा या रोटी बनेगा, कुछ भी फिक्स नहीं है अभी। फ़िलहाल तो मैं सब्ज़ी बना रही हूँ। तो इसे हम ढककर रख देंगे दस मिनट के लिए। गाइस दस मिनट भी नहीं लगेगा, कम ही टाइम लगेगा। मैंने इसे सात मिनट में जो है चेक किया हुआ था, तो सब्ज़ी मेरी बन गई थी। तो सब्ज़ी पक रही है, हम देखते हैं। मेरी बिटिया रानी उठ गई है। तो देखिए ये इडली का बर्तन फिर से लेकर खेल रही है। इसे ना मैं छुपा कर रखी थी, फिर इसने ढूंढ लिया है, खोज कर जो है खेल रही है, इडली के बर्तन में इडली बना रही है। इसे पता नहीं नए कुछ बर्तन या नए कुछ चीज़ें आती है ना, उससे ये खेलना स्टार्ट कर देती है।
तो जब तक सब्ज़ी पक रही है, हम बेबी को देख लेते हैं। तो हमारी जो सब्ज़ी है वो यहाँ पर बिल्कुल बन के रेडी है। आलू सोयाबीन का सब्ज़ी है Bina masala वाले, है ना। इसमें मैंने सिर्फ मिर्ची का पाउडर ऐड किया हुआ है। तो आप लोग कहेंगे कि ऐसा सब्ज़ी कौन बनाता है और कौन खाता है। तो गाइस मैं बनाती हूँ, मैं खाती हूँ और आपसे कहूँगी कि आप भी खाइए, बनाइए और ट्राई कीजिए, ज़रूर कीजिए। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही बढ़िया है। तो हम लोग जो है कभी-कभी इस तरीके से भी सब्ज़ी बनाकर खाते हैं। हम लोगों को सबको बहुत पसंद है। मेरे घर में सभी कोई खाते हैं और हम लोग जो है सादा सा सिंपल सा सब्ज़ी ज़्यादा ही बनाते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, बाय। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।